Hello students, welcome to UPCSS. Tally series का लेक्चर नंबर 26 वीडियो है और आज हम इस वीडियो में जून की जो एंट्री है इन्हें टैली में चढ़ाना देखेंगे, ठीक है। पिछले वीडियो में हमने अप्रैल और मई दोनों मंथ क्लियर कर लिए थे और इस वीडियो में हम जून की एंट्री देखेंगे। तो जून में यहाँ पर देखिए परचेज की भी एंट्री आ गई है, तो हम यहाँ पर परचेज की एंट्री को भी करना देखेंगे। परचेज की एंट्री कैसे की जाती है, इसमें stock item, stock group, unit of measure क्या होते हैं और कैसे बनाए जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम पहली वाली एंट्री करते हैं जो मिस्टर वर्मा ने यहाँ पर चेक इशू किया है, कितने का, तीन हज़ार रुपये का। किस लिए, यहाँ पर इन्होंने रेंट दिया है। तो आपको पता होगा डेबिट में रेंट हो जाएगा और क्रेडिट में आपका बैंक हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए टैली ओपन करते हैं और इस एंट्री को करते हैं। तो यहाँ पर हमने टैली ओपन कर ली है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि ये कंपनी हमारी जो ओपन है ये पहली वाली कैश एस टी डी वन की ओपन है। तो इसे हम बंद करेंगे और हम अपनी दूसरी कैश एस टी डी टू वाली कंपनी ओपन करेंगे। तो इसे हमने अल्ट के साथ एफ वन प्रेस किया और ये कंपनी बंद हो गई। और अब हम यहाँ पर सेलेक्ट कंपनी में जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये कंपनी नहीं दिखा रहा है, ठीक है। ये कैश एस टी डी वन वाली ही दिखा रहा है, कैश एस टी डी टू वाली कंपनी नहीं दिखा रहा है। ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ पर ऊपर आप देखेंगे यहाँ पर ये पाथ, पाथ मीन्स ये होता है कि एड्रेस, ठीक है। तो एड्रेस यहाँ पर लगा हुआ है C users public tally dot E R P nine और फिर उसमें डेटा नाम के फोल्डर की ये कंपनी दिखा रहा है। तो हमने जो अपनी कंपनी अभी बनाई थी कैश एस टी डी टू वाली, तो वो हमने कहाँ पर बनाई थी आपको याद होगा, माई कंप्यूटर में दिस पीसी में, ठीक है, यानी दिस पीसी में डी ड्राइव में टैली वाले फोल्डर में, ये टैली फोल्डर में और डेटा नाम के फोल्डर में यहाँ पर हमने कंपनी बनाई थी, समझ गए ना। तो हमारा एड्रेस क्या है, डी में टैली में डेटा। तो ये वाला एड्रेस जब हम वहाँ पर डालेंगे तो हमारी कंपनी दिखाएगा। तो हम बैक स्पेस बटन प्रेस करते हैं और यहाँ पर डी कॉलन स्लैश, ठीक है, और टैली नाम का फोल्डर, तो यहाँ पर टैली और स्लैश डेटा, ठीक है, इस तरह से। तो ये हम डालेंगे और एंटर करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर कैश एस टी डी टू वाली जो कंपनी है वो दिखा रहा है। अभी कैश एस टी डी वन वाली कंपनी नहीं दिखा रहा है क्योंकि इस वाले एड्रेस पे कैश एस टी डी वन वाली कंपनी नहीं है, समझ गए। तो आपके में हो सकता है कि यहाँ पर ऐसा ना हो, आप में सारी कंपनियां दिखा रही हूँ क्योंकि आपका एड्रेस हो सकता है सेम हो, ठीक है। हमारा एड्रेस जो है गलती से अलग हो गया, कैश एस टी डी वन के लिए सी ड्राइव में चला गया है और जो कैश एस टी डी टू वाली कंपनी हमने बनाई है वो यहाँ पर डी ड्राइव में हमने बनाई है, ठीक है। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। तो कुल मिला के यहाँ पर हमने क्या किया, कंपनी ओपन कर ली है। तो ये हमने इसलिए बता दिया ताकि अगर आप में हो सकता है कुछ लोगों में प्रॉब्लम हो तो इसे आप सही कर सकते हैं। बस आपको आपने जो भी कंपनी बनाई है उसका एड्रेस जो है वो डाल देना है इस तरह से। चलिए इस कंपनी को ओपन करते हैं। तो हमने यहाँ पर ये कंपनी ओपन कर ली है। अब हमें यहाँ पर जाना है अकाउंटिंग वाउचर में। उससे पहले हम डिस्प्ले में जाके डे बुक में चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे अप्रैल और मई दोनों मंथ की एंट्री हो चुकी है, ठीक है। यहाँ पर मई डेट सेट है, यानी कि अप्रैल की पहले ही हो चुकी है और ये मई की एंट्री है। तो अब हम जून की एंट्री करते हैं, वापस आते हैं और चलते हैं अकाउंटिंग वाउचर में। और यहाँ पर सबसे पहले तो हम डेट चेंज करेंगे, एफ टू बटन प्रेस किया, एक माइनस छः, ठीक है, यानी जून, समझ गए। तो यहाँ पर ऊपर डेट ये लग चुकी है एक जून और अब हम एंट्री करना स्टार्ट करते हैं।
तो पहली एंट्री हमारी क्या थी, वहाँ पर रेंट दिया गया था, तो वाउचर पेमेंट हो जाएगा, डेबिट में आपका रेंट होगा। तो रेंट का लेजर पहले से बन चुका है, तो यहाँ पर आर बटन प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे ये रेंट एक्सपेंसेस कितना तीन हज़ार रुपये है और क्रेडिट में चेक इशू किया गया था, इसलिए क्रेडिट में आपकी बैंक हो जाएगी तीन हज़ार रुपये से और हमने इसको एक्सेप्ट कर लिया। पहली एंट्री हो चुकी है, अब हम देखते हैं दूसरी एंट्री, ठीक है। तो दूसरी एंट्री क्या है, mister Sharma purchase item from Akshay trading company on credit, ठीक है। मिस्टर शर्मा ने क्या किया है, यहाँ पर ये इतने सारे आइटम खरीदे हैं और किससे खरीदे हैं, अक्षय ट्रेडिंग कंपनी से खरीदे हैं। ऑन क्रेडिट का मतलब उधार खरीदे हैं, समझ गए। तो यहाँ पर उधार खरीदे हैं। तो इस एंट्री में अब देखिए यहाँ पर परचेज आ गया, ठीक है। तो एक चीज़ हम आपको क्लियर करते हैं कि परचेज क्या होता है। वैसे तो परचेज मीन्स होता है खरीदना, ठीक है, लेकिन टैली में परचेज्ड हम उसे बोलते हैं, यानी परचेज उसे बोलते हैं जो चीज़ बेचने के लिए खरीदी जाती है, ठीक है। एक्चुअली में परचेज उसे ही हम बोलते हैं जो चीज़ बेचने के लिए खरीदी जाती है। तो जैसे अगर आप पीछे जाके देखें तो कंप्यूटर भी हमने खरीदा था, ठीक है, और हमने एसी भी खरीदी थी और टेबल, फर्नीचर, कई सारे आइटम खरीदे थे, तो उसे भी हम नॉर्मली परचेज ही कहते हैं। लेकिन इसकी जो एंट्री होती है ये परचेज के अंतर्गत नहीं करते, हम क्या करते हैं इसकी एंट्री फिक्स्ड असेट में करते हैं। आपको याद होगा लेजर कंप्यूटर वगैरह के बने थे तो अंडर किसके गए थे, फिक्स्ड असेट के गए थे। क्यों? क्योंकि ये हमारी क्या थी, संपत्तियाँ थी, और ये जो हमने कंप्यूटर, एसी, फर्नीचर खरीदा था ये हमने अपने पर्सनल यूज के लिए खरीदा था, मतलब कंपनी के लिए खरीदा था, ना कि बेचने के लिए। तो आप समझ गए होंगे जो आइटम हम अपने यूज के लिए खरीदते हैं वो हमारी फिक्स्ड असेट यानी स्थायी संपत्ति होती हैं, उन्हें हम बेचते नहीं हैं, ठीक है, और उन्हें हम परचेज भी नहीं बोलते, ठीक है। और यहाँ पर क्या हुआ है, एक्चुअली में परचेज किया गया है और ये जो हमने आइटम खरीदे हैं ये बेचने के लिए खरीदे हैं, इसलिए इसको बोला जाएगा परचेज, ठीक है। ये सारे आइटम हमने परचेज किए हैं, ठीक है। तो इस एंट्री को हम दो पार्ट में सॉल्व करेंगे, ठीक है। पहला पार्ट इसका होगा अकाउंटिंग का पार्ट और दूसरा पार्ट इसका होगा इन्वेंट्री का पार्ट, ठीक है। इन्वेंट्री मीन्स होता है गुड्स, यानी कि इन्वेंट्री मैनेज करना। तो ये हमारे जो आइटम है ये इन्वेंट्री से रिलेटेड है, इसलिए इस एंट्री को हम दो पार्ट में सॉल्व करेंगे, ठीक है। कोई कंफ्यूजन? कोई कंफ्यूजन नहीं। तो पहला पार्ट जो है ये आपको पता है, यहाँ पर हमें डेबिट, क्रेडिट, लेजर, अंडर और वाउचर निकालना है। तो यहाँ पर डेबिट क्या होगा, देखिए डेबिट क्या होगा, परचेज होगा। आपको पता होगा डेबिट हमेशा परचेज होता है, ठीक है। डेबिट क्या होगा, परचेज हो जाएगा। और क्रेडिट क्या होगा आपका, क्रेडिट यहाँ पर हो जाएगा अक्षय ट्रेडिंग कंपनी, यहाँ पर हम शॉर्ट में लिख देते हैं अक्षय ट्रेडिंग कंपनी होंगे आपके क्रेडिट। ऐसा इसलिए क्योंकि ये उधार दे रहे हैं तो देने वाला हमेशा क्रेडिट होता है, और डेबिट में हमारा होगा परचेज, ठीक है। लेजर दोनों के बनेंगे क्योंकि दोनों पहली बार आ रहे हैं, तो इसका लेजर बनेगा तो ये अंडर किसके जाएगा, आपको पता होगा सनरी क्रेडिटर में जाएगा, और इसका लेजर बनेगा तो ये किसमें जाएगा, परचेज अकाउंट में जाएगा, क्योंकि जब हम परचेज का लेजर बनाते हैं तो वो उसका अंडर जो होता है वो परचेज अकाउंट ही होता है। इसका ये आपका प्राइमरी ग्रुप है, आप जो 28 ग्रुप है आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं, ये आपका प्राइमरी ग्रुप है परचेज अकाउंट। तो सभी प्रकार की जो चीज़ें हम बेचने के लिए खरीदते हैं वो परचेज परचेज अकाउंट में जाता है, ठीक है। कोई कंफ्यूजन? कोई कंफ्यूजन नहीं। तो समझ में आ गया डेबिट, क्रेडिट, लेजर और अंडर। अब वाउचर यहाँ पर कौन सा होगा, तो वाउचर यहाँ पर होगा देखिए परचेज, ठीक है, परचेज वाउचर होगा। जब भी हम माल को खरीदते हैं, ध्यान रखना, जब भी हम माल को खरीदते हैं तो हमेशा वाउचर हमारा परचेज होता है, चाहे हम नगद खरीदें या फिर हम उधार खरीदें। तो यहाँ पर फिलहाल हमने उधार खरीदा है तब भी वाउचर परचेज होगा, अगर हम नगद पेमेंट कर देते तब भी हमारा वाउचर परचेज ही होता। कोई कंफ्यूजन? कोई कंफ्यूजन नहीं। तो अकाउंटिंग का जो पार्ट था वो हमने सॉल्व कर लिया। अकाउंटिंग में डेबिट, क्रेडिट, लेजर, अंडर और वाउचर निकालना होता है, ठीक है।
जिसे हमने अच्छे से समझ लिया है। तो अकाउंटिंग पार्ट को डिलीट करते हैं और अब हम सॉल्व करते हैं इन्वेंट्री पार्ट को, ठीक है। इन्वेंट्री पार्ट में क्या आता है, देखिए इन्वेंट्री पार्ट में आपका आता है stock item, ठीक है। इन्वेंट्री पार्ट में आपका क्या आता है, stock item, और दूसरे नंबर पे आता है stock group, ठीक है, stock group, और तीसरे नंबर पे आपका आता है unit of measure, ठीक है, unit of measure, ठीक है। अब ये तीनों चीज़ें क्या होती हैं और इसे हम कैसे निकालेंगे, तो जैसे आपको पता होगा कि डेबिट क्रेडिट, ठीक है, डेबिट क्रेडिट लेजर अंडर और वाउचर, ये पांचों चीज़ें हम क्या करते हैं, क्वेश्चन से ही तो निकालते आ रहे थे। तो क्या ये पांचों चीज़ें क्वेश्चन में लिखी होती हैं कि मतलब ये डेबिट होगा या फिर ये क्रेडिट होगा? क्वेश्चन में तो ऐसा नहीं लिखा होता। हम क्या करते हैं, रूल्स के हिसाब से डेबिट क्रेडिट लेजर अंडर और वाउचर निकाल लेते हैं। उसी तरह से stock item, stock group, unit of measure, ये भी क्वेश्चन में नहीं लिखा हुआ है कि कौन सा है, लेकिन हम क्या करेंगे, रूल्स पढ़ेंगे और रूल्स के हिसाब से इसमें हम stock item, stock group और unit of measure तीनों निकाल लेंगे, ठीक है। तो डेबिट क्रेडिट निकालना आता है और हम हम निकालते हैं stock group, stock item और unit of measure. तो stock item क्या है, तो देखिए आपके यही stock item है, ये क्या है सब, ये stock item है। जो भी हमने माल खरीदा वो सारा stock item होता है। और stock group फिर क्या होता है, तो देखिए stock group क्या होता है, ये हम अपनी तरफ से डिसाइड करते हैं। यहाँ पर stock group नहीं लिखे हुए हैं, ठीक है, इसको हम थोड़ा नीचे ऊपर बढ़ते हैं। ये तो देखिए ये आपके पूरे कंप्लीट टोटल आइटम है। तो ये सारे तो हो गए आपके stock item, ठीक है। अब इनका stock group क्या होगा, तो stock group हमें खुद से बनाना होता है, ठीक है। अब जैसे आप देखेंगे तो यहाँ पर ये दोनों क्या है, फेयर लवली क्रीम, ये भी फेयर लवली क्रीम ही है, यानी कि ये क्या है, फेस क्रीम, ये क्या है, फेस क्रीम है, ठीक है। और ये क्या है, ये भी फेस क्रीम है, यानी कि ये दोनों क्या है, फेस क्रीम है। तो इसके लिए हम यहाँ पर एक ग्रुप बना देंगे फेस क्रीम। अब बनाएंगे कैसे वो तो हम टैली में अभी थोड़ी देर में देखेंगे। फिलहाल ये इन दोनों के लिए हम क्या करेंगे, एक फेस क्रीम नाम का ग्रुप बना देंगे। फेस क्रीम नाम का ग्रुप बना देंगे तो इससे होगा क्या कि फेस क्रीम यानी कि चेहरे पर लगाने वाली जितनी भी क्रीम होंगी, चाहे वो फेयर लवली हो, बोरो प्लस हो या किसी भी कंपनी की क्रीम होगी, हम उसको क्या रखेंगे, फेस क्रीम के अंदर रखेंगे। समझ गए ना। जैसे आपको पता होगा कि टैली में 28 ग्रुप जो होते हैं वो पहले से बने होते हैं। तो वो जो 28 ग्रुप होते हैं ये अकाउंटिंग से रिलेटेड होते हैं, समझना इसको ध्यान से। ये किससे रिलेटेड होते हैं, अकाउंटिंग से रिलेटेड होते हैं। 28 ग्रुप ऑलरेडी अकाउंटिंग से रिलेटेड होते हैं। तो जब भी हम कोई माल खरीदते हैं, हम कंप्यूटर खरीदें, एसी खरीदें, टेबल खरीदें, फर्नीचर खरीदें, फैन खरीदें या कोई भी स्थायी संपत्ति अगर खरीदते हैं तो किसके अंडर रखते हैं हम, फिक्स्ड असेट के रखते हैं। या फिर अगर कोई लाइबिलिटी होता है तो उसको हम किसमें रखते हैं, करंट लाइबिलिटी में या फिर जिस भी लाइबिलिटी में रखना होता है उसमें रखते हैं। तो ये जो 28 ग्रुप होते हैं ये अकाउंटिंग वाले ग्रुप टैली में पहले से ही बने होते हैं। लेकिन यहाँ पर जो इन्वेंट्री के ग्रुप होते हैं, ध्यान रखना, इन्वेंट्री के जो ग्रुप होते हैं वो टैली में पहले से नहीं बने होते। इन्वेंट्री वाले ग्रुप हमें खुद से बनाने होते हैं, अपने हिसाब से बनाने होते हैं, ठीक है। तो हम कैसे बनाएंगे, कैसे पहचानेंगे कि कौन सी चीज़ किसके अंदर जाएगी, तो उसके लिए हमें पहले समझना होता है, ठीक है, चीज़ें देखनी होती है। जैसे यहाँ पर देखिए, आपको पता होगा एक normally general store, normally general store कोई भी हम ले लेते हैं, कोई दुकान है, कोई शॉप है, तो वहाँ पर अगर आप पूरी दुकान पे नज़र घुमाएंगे तो क्या होगा, आपको वहाँ पर मिलेंगे हज़ारों टाइप्स के आइटम होते हैं। उस दुकान में क्या होता है, हज़ारों टाइप्स के आइटम होते हैं। अगर हम नमकीन की बात करें तो पता नहीं कितनी ब्रांड की नमकीन होती है, टेस्टी नमकीन, ठीक है, और मतलब कई सारी नमकीन्स होती हैं अलग अलग टाइप्स की अलग अलग साइजेस की होती हैं। इसी तरह से बिस्किट की बात करें तो बिस्किट में कई सारे हमारे आइटम होते हैं अलग अलग कंपनी के बिस्किट होते हैं अलग अलग प्राइस के होते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर आप देखेंगे तो एक जनरल स्टोर यानी नॉर्मली शॉप में या कंपनी में क्या होता है, हज़ारों टाइप्स के आइटम होते हैं। तो उन आइटमों को क्या कर देते हैं हम ग्रुप वाइज डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। नमकीन का एक ग्रुप बना देते हैं, बिस्किट का एक ग्रुप बना देते हैं, ऑयल अगर कोई ऑयल है तो ऑयल का बना दिया, क्रीम नाम का ग्रुप बना दिया, अलग बना दिया। तो इस तरह से ये ग्रुप हमने बना दिया सेपरेट। तो अगर हम कोई भी क्रीम खरीदते हैं, अगर फेस क्रीम का हमने बनाया है, क्या बनाया, फेस क्रीम नाम का एक ग्रुप हमने क्रिएट कर दिया। अब जितनी भी क्रीम हम खरीदेंगे फेस क्रीम से अगर रिलेटेड है तो उसको हम किस में रखेंगे, फेस क्रीम के अंदर उसको हम चढ़ा देंगे। इसी तरह से अगर किसी भी टाइप की नमकीन खरीदेंगे तो वो हम नमकीन नाम के ग्रुप के अंदर रखेंगे। बिस्किट खरीदते हैं तो बिस्किट नाम के ग्रुप में रखेंगे, ऑयल खरीदते हैं तो ऑयल नाम के ग्रुप में रखेंगे। तो इससे क्या होगा, जो चीज़ें होंगी वो सेपरेट रहती हैं, ठीक है। तो इसमें कन्फ्यूजन नहीं होती कभी भी हमें रीड करने में या देखने में, ठीक है। इसलिए हम ग्रुप जो होते हैं वो अपने हिसाब से बनाते हैं, ठीक है। तो ग्रुप बनाते कैसे हैं तो वो तो हम टैली में देखेंगे। फिलहाल यहाँ पर हम ग्रुप कैसे पता करेंगे कि कौन किसके लिए कौन सा ग्रुप सही रहेगा। तो ये दोनों चीज़ें आप देखेंगे तो ये दोनों चीज़ें क्या हैं, ये फेस क्रीम है, मतलब चेहरे पे लगाने के लिए। तो यहाँ पर हम इसका एक बना देंगे फेस क्रीम नाम का ग्रुप, ये अपने हिसाब से, ठीक है। इसमें चेंजेस हो सकते हैं, कोई हो सकता है इसका नाम कोई दूसरा रखे। ये दोनों क्या है, शैम्पू है, तो यहाँ पर हम शैम्पू नाम का ग्रुप बना देंगे। अब शैम्पू आपको पता है अलग अलग कंपनी के बहुत सारी कंपनियों के शैम्पू होते हैं, तो जितनी भी कंपनी के जितने भी अलग अलग टाइप के शैम्पू खरीदेंगे उसको हम शैम्पू के अंदर रखेंगे। इसी तरह से यहाँ पर ये शॉप है, ठीक है, तो यहाँ पर हम ये शॉप खरीद लेते हैं, मतलब शॉप नाम का एक ग्रुप बना लेंगे, ठीक है। और इसी तरह से यहाँ पर हम इस, अपने हिसाब से ग्रुप बनाते चले जाएंगे, ठीक है। तो किसके लिए क्या ग्रुप होगा वो अभी हम जब टैली पर काम करेंगे तो हम सब देख लेंगे। फिलहाल आपको ये तो समझ में आ गया कि जो ग्रुप होते हैं वो क्या होते हैं और ये ग्रुप हमें टैली में इन्वेंट्री के लिए बनाने होते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये तो क्लियर हो गया। बाकी जो चीज़ें बची हैं वो आपको प्रैक्टिकल में भी थोड़ी देर में क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। वीडियो को पूरा देखें, लास्ट तक आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर उसके बाद है unit of measure. Unit of measure का मतलब होता है, मेजर का मतलब होता है मेजर करना यानी कि मापना। तो हम ये जो हमारे आइटम है ये पूछ रहा है कि इसको आप किस में मेजर करोगे, क्या आप जो आइटम आपने जो खरीदे हैं क्या वो किलोग्राम में मेजर किए जाते हैं? टैली को तो पता नहीं कि आपने जो आइटम खरीदे हैं वो किलोग्राम में मेजर किए जाते हैं या फिर ग्राम में मेजर किए जाते हैं या फिर मिलीग्राम में मेजर किए जाते हैं, सेंटीमीटर में मेजर किए जाते हैं, लीटर में मेजर किए जाते हैं या फिर नॉस में मेजर किए जाते हैं, ठीक है। ये बहुत सारी यूनिट होती हैं, आपको पता होगा अलग अलग चीज़ को मापने के लिए कई सारी यूनिट होती हैं। जैसे कंप्यूटर की जो मेमोरी होती है, कंप्यूटर की मेमोरी हो या फ़ोन की मेमोरी हो, तो उसको मेजर करने के लिए कौन कौन सी हमारे पास यूनिट होती हैं, हमारे पास कई सारी यूनिट होती हैं। के बी होता है, एम बी होता है, जी बी होता है, ठीक है, बहुत सारी यूनिट होती हैं। इसी तरह से अलग अलग सामान को यानी अलग अलग गुड्स को मापने के लिए हमारे पास अलग अलग यूनिट होती हैं। तो अगर मान लेते हैं हम चावल खरीद रहे हैं, गेहूँ खरीद रहे हैं, तो उसे पता है आपको किलोग्राम या क्विंटल में मापना है।
अगर हम कोई चीज़ लिक्विड फॉर्म में खरीद रहे हैं तो उसे हम क्या करेंगे, लीटर में मापेंगे। अगर हम कोई चीज़ पैकेट में खरीद रहे हैं तो आपको पता होगा फेरो लवली क्रीम, ये जितने भी आइटम हैं ये सब क्या है, पैकेट से रिलेटेड है, मतलब ये गिनती में आते हैं कि हमने पचास फेरो लवली क्रीम खरीदी तो ये पचास क्या है, ये पचास क्या है, नॉस है, इसको बोलते हैं नॉस यूनिट, यानी कि नंबर ऑफ सिस्टम, ठीक है, एन ओ एस यानी कि नंबर ऑफ सिस्टम। जितने हमारे आइटम होते हैं उस हिसाब से हम काउंटिंग कर लेते हैं नंबर ऑफ सिस्टम में। आई थिंक समझ गए होंगे, ठीक है। अब इसको हम फेरो लवली क्रीम को किलो में तो नापेंगे नापेंगे नहीं कि ये पाँच किलोग्राम है या दस किलोग्राम है ना, ऐसे नहीं नापेंगे ना। हम क्या करेंगे, पाउच में, यानी नंबर ऑफ सिस्टम, ठीक है। तो फेरो लवली क्रीम यहाँ पर कितनी खरीदी गई है, फिफ्टी, पचास खरीदी गई हैं। एक क्रीम का रेट क्या है, छत्तीस रुपये है, तो अगर एक क्रीम का रेट छत्तीस रुपये है तो पचास क्वांटिटी है, यानी कि तो इन दोनों को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आंसर हमारा कितना आएगा, अट्ठारह सौ रुपये, ठीक है। तो ये तो आपको क्वेश्चन में मिला ही है, हमको मल्टीप्लाई करने की कोई जरूरत नहीं। यहाँ पर बताया गया है कि कौन सा आइटम खरीदा गया, उसकी क्वांटिटी कितनी है, उसका रेट कितना है और उसका टोटल अमाउंट कितना है। तो ये टैली खुद ही कैलकुलेट कर देगा, आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। कोई कन्फ्यूजन? कोई कन्फ्यूजन नहीं। तो तीनों चीज़ें आपको समझ में आ गई। हमें stock item भी टैली में क्रिएट करना होता है, stock group भी टैली में क्रिएट करना होता है और unit of measure भी हमें टैली में क्रिएट करना होता है। अब ये तीनों चीज़ें हम क्रिएट कैसे करते हैं ये देखते हैं, ठीक है। चीज़ें आपकी सारी क्लियर हो जाएंगी। चलिए तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो जो परचेज की एंट्री होती है ये थोड़ा अलग टाइप से चढ़ती है। जैसे अभी तक हम चढ़ाते आ रहे थे कि हमने पेमेंट वाउचर लगाया, डेबिट में ये कर दिया, क्रेडिट में वो कर दिया, तो परचेज की जो एंट्री होती है इस टाइप से नहीं होती है, बस बल्कि ये थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा नहीं बल्कि ज़्यादा ही अलग है। तो चलिए इसको करते हैं तो ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पर हमने टैली ओपन कर ली है। सबसे पहले तो आपको पता होगा वाउचर यहाँ पर कौन सा होगा, वाउचर होगा परचेज, और परचेज वाउचर की शॉर्ट की होती है एफ नाइन। यहाँ पर आप साइड में देख भी सकते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे परचेज वाउचर की शॉर्ट की ये देखिए लिखी हुई है परचेज एफ नाइन, ठीक है। तो यहाँ पर हम लगाते हैं परचेज वाउचर की शॉर्ट की, यानी कि एफ नाइन बटन प्रेस करेंगे, एफ नाइन, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सामने परचेज वाउचर करंट टाइम में अभी लग चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, देख लीजिए किस पार्ट को क्या बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पर वाउचर लग चुका है परचेज, और उसके बाद यहाँ पर है supplier invoice number. Supplier invoice number मतलब कि जिससे हम माल खरीद रहे हैं उसका इनवॉइस नंबर क्या है। तो इनवॉइस नंबर जब हम रियल में काम करते हैं तो हमें पता होता है कि इनवॉइस नंबर क्या है, ठीक है। पाँच है, दस है, जो भी है वो यहाँ पर हम डालते हैं और डेट डाल देते हैं, समझ गए क्या डालते हैं, डेट भी यहाँ पर हम डालते हैं। तो ये तो हम रियल वर्क में डालते हैं, फिलहाल अभी यहाँ पर हमें नहीं पता, तो इन दोनों चीज़ों को हम छोड़ देंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर अगला क्या है, पार्टी नेम। अगला क्या है, पार्टी नेम है। तो पार्टी नेम का मतलब ये होता है, यहाँ पर देखिए पार्टी नेम में वो चीज़ होती है यानी सामने वाली पार्टी। तो अगर हम माल खरीद रहे हैं तो यहाँ पर पार्टी नेम में हमेशा या तो आपका कैश आता है, ठीक है, ध्यान रखना। अगर आपने नगद खरीदा है, हमने परचेज किया है यानी परचेज कर रहे हैं, तो अगर हम परचेज कर रहे हैं, अगर नगद परचेज कर रहे हैं तो पार्टी नेम में क्या होगा, कैश होगा, ध्यान रखना। पार्टी नेम क्या होगा, कैश होगा। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, उधार खरीद रहे हैं, तो अगर हम उधार खरीद रहे हैं तो पार्टी नेम में जिससे खरीद रहे हैं वो होगा, यानी कि अक्षय ट्रेडिंग कंपनी होंगे, समझ गए। तो पार्टी नेम में हमारा क्या होगा, अक्षय ट्रेडिंग कंपनी। कोई कंफ्यूजन? कोई कंफ्यूजन नहीं, ठीक। एक चीज़ ध्यान रखना, परचेज वाउचर में देखिए आप अगर परचेज पे एंट्री करते हैं या सेल्स वाउचर पे एंट्री करते हैं, ये दो एंट्री ऐसी होती हैं जिसमें यहाँ पर हमको पार्टी नेम मतलब इस तरह से हमें एंट्री करनी होती है। बाकी तो आपको पता है कि अगर आप पेमेंट वाउचर लगाएंगे तो उसके लिए आपके सामने डेबिट और क्रेडिट आएगा। अगर अभी हम चेंज करते हैं, देखिए यहाँ पर हम वाउचर चेंज करते हैं, हमने पेमेंट वाउचर लगा दिया, देखिए ऑटोमेटिक डेबिट क्रेडिट आ गया, कंट्रा लगाया, रिसिप्ट लगाया, जनरल लगाया, ठीक है। लेकिन जैसे ही हम यहाँ पर परचेज वाउचर लगाते हैं, देखिए अभी परचेज वाउचर लग चुका है तो पार्टी नेम आ गया, और जैसे ही हम एफ एट बटन यानी सेल्स वाउचर लगाते हैं तो वापस से पार्टी नेम ही आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें समझना यह है कि परचेज वाउचर में जो पार्टी नेम होता है वो हमेशा क्रेडिट होता है, ठीक है। परचेज वाउचर में पार्टी नेम में कौन आता है, जो क्रेडिट होता है। तो अगर हमने नगद खरीदा है तो आपको पता होगा क्रेडिट में क्या होता है, कैश, क्योंकि कैश जाने वाला है, माल अगर खरीदेंगे तो कैश जाएगा कि नहीं। और अगर हमने उधार खरीदा है तब भी क्रेडिट में कौन होगा, अक्षय ट्रेडिंग कंपनी, यानी देने वाले हैं। तो कुल मिला के परचेज वाउचर पर पार्टी नेम में क्या होता है, हमेशा क्रेडिट होता है, ठीक है। ये कैश ऑटोमेटिक सेट हो गया, फिलहाल यहाँ से ये कैश नहीं है, अब इसको हम हटा देंगे फिर, ठीक है। और सेल्स वाउचर जब होता है तो सेल्स वाउचर में जो पार्टी नेम होता है वो हमेशा डेबिट होता है, ठीक है। कोई कंफ्यूजन, कोई कंफ्यूजन नहीं, क्योंकि जब हम माल को सेल करते हैं यानी बेचते हैं तो क्या होता है, तो हमारे पास या तो पैसा आता है तो क्या होगा, कैश डेबिट हो जाएगा, ठीक है, या फिर उधार दे देते हैं तो जिसको उधार देंगे, जैसे राहुल को दे दिया तो राहुल हो जाएगा डेबिट, ठीक है। तो सेल्स वाउचर में जो पार्टी नेम होता है वो डेबिट होता है, ठीक है। तो फिलहाल अभी हम परचेज को देखते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, सप्लायर इनवॉइस नंबर को हमने ब्लैंक मतलब ब्लैंक छोड़ दिया है, डेट को भी हमने ब्लैंक छोड़ दिया है, और पार्टी नेम में हमारा क्या है, तो पार्टी नेम में हमारा है अक्षय ट्रेडिंग कंपनी, ठीक है। यहाँ पर पार्टी नेम में कौन होगा, अक्षय ट्रेडिंग कंपनी होंगे। तो यहाँ पर हम इनका लेजर बनाएंगे। तो अब लेजर बनाने के लिए आपको देखो यहीं पर अल्टर सी कर देना है, अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करना है, लेजर आपका क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। पार्टी नेम में ही हम अल्ट के साथ सी बटन क्रिएट मतलब दबाएंगे तो यहाँ पर लेजर क्रिएशन आ जाएगा। और अक्षय ट्रेडिंग का हम यहाँ पर फटाफट लेजर बना लेते हैं, अक्षय ट्रेडिंग कंपनी, ठीक है। अब ये अंडर किसके जाएंगे, तो ये सन्ड्री क्रेडिटर के जाएंगे। अंडर किसके जाएंगे, सन्ड्री क्रेडिटर, क्योंकि ये माल हमें उधार दे रहे हैं। कोई कंफ्यूजन, कोई कंफ्यूजन नहीं। तो Akshay trading company under sundry creditor, और यहाँ पर हमने पार्टी नेम में अक्षय ट्रेडिंग कंपनी को यहाँ पर हमने डाल दिया, ठीक है। अब यहाँ पर उसके नीचे यहाँ पर देखिए ये करंट बैलेंस दिखा रहा था, तो करंट बैलेंस अपने आप यहाँ पर ब्लैंक छूट गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि अक्षय ट्रेडिंग कंपनी क्या है, ये नया अकाउंट है, तो नया अकाउंट है तो इनका कोई पुराना बैलेंस तो होगा नहीं, इनका कोई पुराना बैलेंस होगा नहीं, तो इनका कोई पुराना बैलेंस नहीं है, इसलिए यहाँ पर करंट बैलेंस छूट गया है। अगली बार अगर आप अक्षय ट्रेडिंग कंपनी पर एंट्री करते हैं तो यहाँ पर उनका जो पुराना बैलेंस होगा वो यहाँ पर दिखाता है, समझ गए। तो कोई कंफ्यूजन नहीं, करंट बैलेंस में जो अकाउंट हमारा होता है लेजर अकाउंट, इसका पुराना बैलेंस यहाँ पर दिखाता है। तो फिलहाल तो इसका कोई अमाउंट नहीं है इसलिए यहाँ पर नहीं दिखा रहा है। उसके बाद है परचेज लेजर, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, परचेज लेजर, ठीक है। तो परचेज लेजर में क्या होता है, पहले तो ये ऑप्शन हो सकता है आप में ना आ रहा हो, ये परचेज लेजर जो है ये हो सकता है आप में ऑप्शन ना आ रहा हो, तो ये कैसे आएगा उसको पहले देखते हैं, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर एफ ट्वेल्व बटन प्रेस करना है, कॉन्फ़िगर करना है। तो एफ ट्वेल्व बटन हम यहाँ पर प्रेस करेंगे और कॉन्फ़िगर की यहाँ पर सामने आपकी आ जाएगी एक लिस्ट जिसमें आपको यूज़ कॉमन लेजर ऑप्शन जो है ये यस कर लेना है। Use common ledger account for item allocation, इस ऑप्शन को क्या करना है आपको यस कर लेना है। तो हो सकता है कि आप में पहले से यस हो तब तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर नहीं है तो आप इसे यस कर लें। कैसे करेंगे आपको पता चल चुका है। आप क्या करेंगे, एफ ट्वेल्व बटन प्रेस करेंगे और इस ऑप्शन को यस कर लेंगे, ठीक है। लेकिन ये तभी होगा जब आपने यहाँ पर परचेज वाउचर लगा रखा होगा। अगर अभी हम यहाँ पर पेमेंट वाउचर कर दे, देखिए हमने पेमेंट वाउचर कर दिया, अब अगर हम एफ ट्वेल्व बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर अगर आप ढूंढेंगे यूज कॉमन लेजर ऑप्शन तो यहाँ पर हो सकता है कि आपको ना दिखे, ठीक है। हो सकता नहीं बल्कि आपको नहीं दिखेगा, ठीक है। यहाँ पर दूसरे ऑप्शन आ गए, ठीक है। तो वापस आते हैं। तो F12 बटन यानी कॉन्फ़िगरेशन से क्या होता है कि हम जिस सिचुएशन पे होते हैं तो अगर हम F12 बटन प्रेस करेंगे तो उसी हिसाब से आप जो आपके सामने फीचर होते हैं वो आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम परचेज वाउचर लगाते हैं और F12 बटन प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर यूज कॉमन लेजर ऑप्शन आ चुका है। इसे हम क्या करेंगे, यस कर लेंगे, ठीक है। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। और अब बाकी ऑप्शन आप देख सकते हैं, इसमें जो भी बाय डिफॉल्ट सेट है बस ऐसे ही रहने देना है। आप अपने वाले ऑप्शन को इसके साथ मैच कर सकते हैं, जो ऑप्शन हमारे पास यहाँ पर यस है उसे आप यस कर लें और जो आप ऑप्शन आप में नो है वो नो कर लें, ठीक है। और यहाँ पर हमें एक ऑप्शन और नो करना है, ठीक है। वो कौन सा है, देखिए ये वाला ऑप्शन हमें नो करना है, ये एनेबल सप्लीमेंट्री डिटेल्स, इसे हम क्या करेंगे, नो कर देंगे। इसे नो इसलिए कर देंगे क्योंकि इसमें क्या होता है एक्चुअली सप्लीमेंट्री डिटेल्स में क्या होता है कि हमें जब माल हम खरीदते हैं तो हमें डिटेल्स सारी डालनी होती हैं, एड्रेस, डिस्पैच डिटेल, मतलब माल को कब डिलीवर किया गया, कब बेचा गया, किसको बेचा गया है, उसकी सारी डिटेल्स यहाँ पर डालनी होती है। तो अभी तो हमारे पास फिलहाल ओरिजिनल काम में ये सारी डिटेल्स होंगी, अभी नहीं है, इसलिए इस ऑप्शन को हम नो कर देते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना इस ऑप्शन को नो करेंगे और यहाँ पर यूज़ कॉमन लेजर यस कर लेंगे तो ये क्लियर हो गया है और हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। और हमने इसे एक्सेप्ट कर लिया तो यहाँ पर आपके सामने ये परचेज लेजर इस तरह से आ जाएगा। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। तो देखिए यही होता है परचेज में, ये जो पार्टी नेम होता है ये आपका कौन होता है, ये आपका होता है क्रेडिट, ये क्या होता है, क्रेडिट होता है, ठीक है। और जो परचेज लेजर होता है ये आपका होता है डेबिट, क्योंकि हमने क्या कहा कि जो परचेज और सेल्स की एंट्री होती है वो दो पार्ट में होती है, एक तो अकाउंटिंग और दूसरा इन्वेंट्री, ठीक है। तो परचेज वाउचर में जो ऊपर का पोर्शन आपका है ये अकाउंटिंग का पोर्शन है और जो नीचे का पोर्शन होता है ये आपका इन्वेंट्री का पोर्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर पार्टी नेम में आपका क्रेडिट होता है और परचेज लेजर में आपका डेबिट होता है, समझ गए, डेबिट। कोई कंफ्यूजन, कोई कंफ्यूजन नहीं। और जब सेल्स वाउचर हम लगाते हैं तो सेल्स वाउचर में जो पार्टी नेम होता है वो आपका डेबिट होता है और जो परचेज लेजर होता है वो आपका क्रेडिट होता है, ठीक, ठीक उसका अपोजिट, ठीक है। तो चलिए कोई कंफ्यूजन नहीं, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हम लेजर बनाएंगे परचेज का भी, ठीक है। डेबिट में कौन होगा, परचेज, तो ये परचेज लेजर यहाँ पर डेबिट है, तो यहाँ पर हम लेजर बनाएंगे अल्ट के साथ सी बटन से और यहाँ पर परचेज का लेजर बनाएंगे।
ठीक है। परचेज अकाउंट आगे इस तरह से लगा भी दे सकते हैं, इस तरह से परचेज अकाउंट, और एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, अंडर ये जाएगा परचेज अकाउंट के अंडर, किसके जाएगा, परचेज अकाउंट, ठीक है। तो ये वाला जो ऑप्शन है इन्वेंट्री वैल्यू आर अफेक्टेड, ये आप में आ रहा होगा, ठीक है। और अगर नहीं आ रहा है तो उसके लिए आपको क्या करना है, एफ एलेवन की प्रेस करना है, ठीक है। कीबोर्ड से एफ एलेवन बटन जब आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पर देखिए तीन चीज़ें होती हैं, ठीक है। एक होता है आपका अकाउंटिंग फीचर, जो कि इसकी शॉर्ट की है एफ वन, ठीक है। एफ वन आपको ऐसे नहीं प्रेस करना है, यहाँ पर देखिए एफ वन नहीं प्रेस करना है, आपको क्या करना है, पहले तो एफ इलेवन से फीचर्स में जाना है। कैसे, यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं, ये देखिए एफ इलेवन से क्या करना है, आपको फीचर्स में जाना है। तो हम जाएंगे एफ इलेवन बटन प्रेस करेंगे और फीचर्स में आ जाएंगे। अब यहाँ पर हमें तीन तरह के फीचर्स मिलते हैं, ठीक है। एक मिलता है अकाउंटिंग फीचर, दूसरा इन्वेंट्री फीचर और तीसरा टैक्स से रिलेटेड होता है, ठीक है, स्टैट्यूटरी एंड टैक्सेस। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, एफ इलेवन अगर प्रेस करेंगे तो आपके सामने अकाउंटिंग फीचर आ रहा है, एफ टू प्रेस करेंगे तो आपके सामने इन्वेंट्री फीचर आ रहा है, और जब यहाँ पर हम एफ थ्री बटन प्रेस करेंगे तो आपके सामने स्टैट्यूटरी एंड टैक्सेशन ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो ये टैक्स से रिलेटेड होता है। तो फिलहाल अभी हमें टैक्स से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि अभी हम टैक्सेशन के बारे में नहीं पढ़े हैं, ठीक है। वो हम कैश स्टडी थ्री में पढ़ेंगे। फिलहाल यहाँ पर हम एफ इलेवन जब button sorry F one press करते हैं तो ये अकाउंटिंग फीचर आता है। तो अकाउंटिंग फीचर में देखिए जितने भी फीचर्स ऑन ऑफ हैं इन्हें आप स्क्रीनशॉट ले लें इनका, और अपने टैली में इनका बाय डिफॉल्ट जो भी है, हमने यहाँ पर जो ऑप्शन ऑन कर रखा है वो ऑन कर लीजिए, जो ऑफ कर रखा है वो ऑफ कर लीजिए, ठीक है। एफ टू बटन प्रेस करते हैं यहाँ पर हम और चलते हैं इन्वेंट्री फीचर में। तो इन्वेंट्री फीचर में मैच कर लीजिए, जो ऑप्शन हमने येस कर रखा है उसे येस कर ले, बाकी को नो कर दें, ठीक है। और इन सभी फीचर्स के बारे में हम एक एक करके आने वाले किसी भी वीडियोस में देखेंगे, ठीक है, डिटेल में देखेंगे, सेपरेट वीडियो कि कौन सा ऑप्शन ऑन करने से क्या होता है और ऑफ करने से क्या होता है, ठीक है। फिलहाल अभी आप मैच कर लें इसको, और यहाँ पर एफ थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर तो अभी सारे ऑप्शन नो है क्योंकि टैक्स से हमें मतलब नहीं है, ठीक है। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। तो फिलहाल यहाँ पर इन्वेंट्री वैल्यू आर अफेक्टेड अभी आपके सामने आ रहा होगा और इस ऑप्शन को हमें यस करना है। ऐसा इसलिए क्योंकि इन्वेंट्री वैल्यू आर अफेक्टेड का मतलब ये होता है कि जो परचेज अकाउंट है इसमें हमें इन्वेंट्री से ये इफेक्ट करता है, मतलब ये इन्वेंट्री से संबंधित है, समझ गए। इसलिए इस ऑप्शन को यस करेंगे और यहाँ पर हम इसे नॉट अप्लीकेबल कर देंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये परचेज का लेजर बन चुका है आपके सामने। तो देखिए ये हो गया आपका डेबिट और ये हो गया आपका क्रेडिट, दोनों चीज़ें क्लियर हो गई, ठीक है। लेजर भी बन गए और अंडर भी हो गया। अब बात करते हैं नेम ऑफ आइटम। तो सबसे पहले पूछ रहा है कौन सा आइटम खरीदा गया, समझ गए ना, कौन सा आइटम खरीदा गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन सा आइटम खरीदा गया है। देखिए बहुत सारी आइटम की लंबी लिस्ट है, तो ये सभी आइटम खरीदे गए हैं। तो हम क्या करते हैं, तो सबसे पहला आइटम है यहाँ पर Fair and Lovely fairness cream 25 gram, ठीक है। तो इसका हम अकाउंट बनाते हैं। तो अकाउंट कैसे बनाते हैं देखिए, मतलब नेम ऑफ आइटम यानी आइटम क्रिएट करते हैं। तो आइटम क्रिएट करने के लिए भी यहाँ पर आपको अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करना है, ध्यान रखना। नेम ऑफ आइटम में यहाँ पर अल्ट के साथ जब आप सी बटन क्रिएट मतलब करेंगे तो यहाँ पर क्रिएशन खुल जाएगा और स्टॉक आइटम क्रिएट होगा, ठीक है।
तो देखिए होता क्या है कि जब हम यहाँ पर पार्टी नेम में अल्ट के साथ सी बटन हमने प्रेस किया था तो लेजर क्रिएट हुआ था, और परचेज लेजर में भी क्या हुआ था, लेजर ही क्रिएट हुआ था। तो होता यह है कि जहाँ पर भी हम अल्टर सी करते हैं तो उस हिसाब से वो चीज़ क्रिएट होती है। पार्टी नेम में हमेशा लेजर और परचेज लेजर में हमेशा लेजर ही चढ़ते हैं, इसलिए यहाँ पर अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करने से लेजर क्रिएट हुआ था। और अगर हम यहाँ पर अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे तो क्या होगा, नेम ऑफ आइटम, यानी कि यहाँ पर आइटम चढ़ते हैं, इसलिए आपका आइटम क्रिएट होगा। कोई कंफ्यूजन? कोई कंफ्यूजन नहीं। चलिए तो यहाँ पर हम अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करते हैं और लेजर यानी कि stock item क्रिएट करते हैं। ठीक है, तो हमारा पहला stock item क्या है आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर हमारा जो पहला stock item है वो है फेयर लवली फेयरनेस क्रीम 25 ग्राम। तो इसका हम बनाते हैं यहाँ पर, तो वापस आते हैं और यहाँ पर पूरा नाम यहाँ पर हम टाइप करेंगे। ठीक है, यहाँ पर हमने शॉर्ट में नाम डाल दिया है, पूरा नहीं डाला, फेयर लवली क्रीम 25 ग्राम ये डाल दिया हमने इतना, और एंटर करेंगे। और यहाँ पर देखिए अंडर क्या होता है, तो अब अंडर में यहाँ पर देखिए इसको हम प्राइमरी नहीं बनाएंगे, हम क्या करेंगे यहाँ पर एक ग्रुप क्रिएट करेंगे। ठीक है, जैसा कि हमने बताया stock item तो आपका ये हो गया, यहाँ पर पड़ता है stock group आपका यहाँ पर, और unit of measure यहाँ पर, यही तीन चीज़ें होती हैं मेन। ठीक है, तो बस हमें इतना ही करना है, जिसमें से हम एक चीज़ तो हमने बना ही ली है, दूसरी और तीसरी यहाँ पर बनाएंगे। तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, उसके लिए नीचे यहाँ पर आएंगे अंडर में और यहाँ पर हम अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे। ठीक है, यहाँ पर अल्ट के साथ सी प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपका क्या क्रिएट हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका क्रिएट होगा ग्रुप। ठीक है, stock group क्रिएट होगा। stock group यहाँ पर हम उसका नाम क्या रखेंगे, फेस क्रीम। क्या रखेंगे, फेस क्रीम। ठीक है, इस तरह से। और एंटर ये प्राइमरी के जाएगा, ये किसके अंडर जाएगा, प्राइमरी के अंडर जाएगा। और यहाँ पर इसे हम नो रखेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। और यूनिट, अब देखिए यहाँ पर यूनिट पूछ रहा है कि यूनिट क्या है, तो यहाँ पर हम अल्ट के साथ सी बटन फिर से प्रेस करेंगे। ठीक है, अल्ट के साथ सी बटन फिर से प्रेस करेंगे और यूनिट बनाएंगे। तो यूनिट में जो टाइप है यहाँ पर ये सिंपल होता है। ठीक है, सिंपल रहेगा। और सैम्पल में यहाँ पर होगा नॉस, क्या होगा, नॉस, यानी एन ओ एस, समझ गए, एन ओ एस नॉस। और फॉर्मल नेम में यहाँ पर हम टाइप करेंगे number, N U M B E R. ठीक है, और इसका हम डेसिमल प्लेस जीरो रखेंगे और इसे हम एक्सेप्ट करेंगे। देख लीजिए क्या करना है, सैंपल, सैंपल में नॉस, फॉर्मल नेम में नंबर, और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर ये तीनों चीज़ें हो चुकी हैं। ये आपका stock item क्रिएट हुआ, ये यहाँ पर हमने ग्रुप क्रिएट कर लिया था और unit of measure भी हमने क्रिएट कर लिया है। ठीक है, रेट ऑफ ड्यूटी इसे हम छोड़ देंगे क्योंकि अभी हमें यहाँ पर रेट ऑफ ड्यूटी जो है ये कोई भी टैक्स वगैरह नहीं लगा, ये टैक्स की इन्फॉर्मेशन है, तो इसे हम जीरो रखेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपसे ये पूछ रहा है कि क्वांटिटी कितनी है और फिर आगे रेट डालना होगा, तो वही चीज़ हम डालेंगे। तो इसका क्वांटिटी कितना है देख लेते हैं। तो इसका जो क्वांटिटी है वो यहाँ पर 50 है और रेट कितना है 36 है। ठीक है, तो दोनों चीज़ें डाल देते हैं। क्वांटिटी यहाँ पर 50 हो गई, एंटर करेंगे, रेट डालेंगे 36, और जैसे ही हम यहाँ पर एंटर बटन प्रेस करेंगे आप देखेंगे अमाउंट जो होगा वो अपने आप यहाँ पर इस तरह से कैलकुलेट हो जाएगा, हमें कैलकुलेशन नहीं करनी। ठीक है, तो यहाँ पर हो गया नॉस, अपने आप देखिए यहाँ पर आ गया नॉस, यानी कि नंबर ऑफ सिस्टम जो यूनिट हमने लगाई थी। अब एंटर करेंगे फिर से यहाँ पर और एंटर एंटर, और दूसरी बार यहाँ पर अगला आइटम डालेंगे। तो अगला आइटम उसके लिए हमें यहाँ पर फिर से अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करना है, क्योंकि अभी यहाँ पर सारे आइटम हमें क्रिएट करने, सारे आइटम नए हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पर अल्ट के साथ सी बटन करेंगे यानी क्रिएट करेंगे। और दूसरा लेजर यहाँ पर, सॉरी लेजर नहीं, stock item. ठीक है, तो यहाँ पर हम दूसरा आइटम क्रिएट करेंगे फेयर लवली क्रीम, और ये आपका होगा फिफ्टी ग्राम। ठीक है, और यहाँ पर अंडर ये किसके जाएगा, तो ये भी क्या है, फेस क्रीम ही है ना। तो फेस क्रीम का तो हमने लिस्ट ऑफ ग्रुप में यहाँ पर आप देखेंगे एक ग्रुप दिखा रहा है ये, तो यहाँ पर ये किसके अंडर जाएगा, फेस क्रीम में जाएगा जो कि ऑलरेडी बना हुआ है। तो यहाँ पर हम फेस क्रीम सेलेक्ट कर लेंगे और यूनिट इसकी भी एन ओ एस यानी कि नॉस ही है, तो यहाँ पर इसको हम नॉस यानी कि नंबर ऑफ सिस्टम सेलेक्ट कर लेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। इसका टोटल देख कितना है, तो यहाँ पर आप देखेंगे फिफ्टी और सेवेंटी, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, हम बार बार वहाँ नहीं देखेंगे वरना टाइम लगेगा। फिलहाल यहाँ पर आपको एक बार और दिखा देते हैं। देखिए क्वांटिटी कितनी, फिफ्टी, रेट कितना है सेवेंटी, ठीक है। तो यहाँ पर हम जैसे ही सेवेंटी डाल के एंटर करेंगे, यहाँ पर ये भी अपने आप कैलकुलेट हो जाएगा और एंटर करेंगे, एंटर करेंगे। अगला तीसरा आइटम, तीसरा आइटम क्या है, क्लिनिक प्लस शैम्पू है। तो यहाँ पर हम आई stock item create करेंगे। देखिए अगला क्या है, क्लिनिक प्लस शैम्पू है, ठीक है, हंड्रेड एम एल। तो यहाँ पर हम उसको क्रिएट करते हैं हंड्रेड एम एल, ठीक है। और ये अंडर किसके जाएगा, तो देखिए यहाँ पर इसका जो ग्रुप है वो नहीं बना है, लिस्ट ऑफ ग्रुप में इसका ग्रुप बना नहीं बना, तो हम क्या करेंगे, इसका भी ग्रुप बनाएंगे। तो इसका ग्रुप बनाने के लिए यहाँ पर हमको फिर से अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करना है और ये देखिए यहाँ पर ऊपर लिख के भी आता रहता है, आप इस चीज़ का ध्यान रखना है, stock group क्रिएशन, ठीक है। तो इसका ग्रुप हमारा क्या होगा, शैम्पू, ठीक है। तो इसको हम रखेंगे शैम्पू में और ये अंडर किसके जाएगा, ये प्राइमरी के ही अंडर जाएगा और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। और यहाँ पर इसकी यूनिट जो है वो नौ सी यानी नंबर ऑफ सिस्टम ही है, तो उसको हम वही रखेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। अब इसकी यहाँ पर क्वांटिटी और रेट कितना है, तो आप देखेंगे इसका जो क्वांटिटी है वो सेवेंटी फाइव है और जो रेट है वो फोर्टी है, ठीक है। तो यहाँ पर हम सेवेंटी फाइव एंटर फोर्टी और एंटर करेंगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला, तो यहाँ पर हम इसी तरह से एक एक करके सारे ग्रुप बना लेते हैं। तो ये थोड़ा सा हम इसकी स्पीड बढ़ा देते हैं, हम बोलेंगे नहीं यहाँ पर ताकि वीडियो को जो जो है वो लेंथी ना हो। आपको समझ में तो आ ही गया है कि stock item कैसे क्रिएट करना है, ठीक है। तो इस वीडियो की स्पीड यहाँ से हम बढ़ाते हैं।
तो देखिए यहाँ पर जितने भी आइटम थे हमने सभी आइटमों की जो लिस्ट है वो कंप्लीट कर ली है, क्वांटिटी भी डाल दिया है और यहाँ पर रेट भी डाल दिया है। साइड में इधर आपका अमाउंट भी कंप्लीट आ गया और यहाँ पर आपकी फाइनल टोटलिंग भी आ चुकी है कि टोटल सामान आपने कितने का परचेज किया है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर ये कंप्लीट पूरी परचेज की एंट्री है, जिसमें यहाँ पर पार्टी नेम है अक्षय ट्रेडिंग कंपनी, यानी कि ये क्या थे, क्रेडिट थे। परचेज लेजर में हमने बताया कि डेबिट क्या होगा और ये आपके सारे stock item है जिसमें क्वांटिटी, रेट और अमाउंट यहाँ पर पड़ा हुआ है, ठीक है। तो ऊपर के पोर्शन के बारे में आपको डेबिट के लेजर अंडर वाउचर क्रिएट करना अच्छे से आता है और जो नीचे का पोर्शन है ये भी समझ में आ चुका होगा, क्योंकि इसमें हमें क्या करना है, तीन चीज़ें क्रिएट करनी होती हैं, stock item, stock group और unit of measure. तो unit of measure तो हमने बस एक ही बनाया है, एन ओ एस यानी कि नंबर ऑफ सिस्टम बस एक बार बनाना पड़ता है और ये सभी में हमने एन ओ एस यानी कि नंबर ऑफ सिस्टम ही यूज़ किया है, ठीक है। तो ये तो हमने एक ही बार बनाया। stock item हमें सारे बनाने होंगे जो कि आपको यहाँ से मिल जाएंगे। stock item की लिस्ट आपकी यहाँ पर सामने दी गई है, यही stock item है आपके। और stock group जो है वो बस हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि stock item कैसे क्या रखना है, ठीक है। तो जैसे कि हमने इन दोनों को किस में रखा, फेस क्रीम में, इन दोनों को किस में रखा, फेस क्रीम में, और इन दोनों को किस में रखा, शैम्पू में, किस में रखा, शैम्पू में, इन दोनों को किस में रखा, सॉप में, ठीक है, यहाँ पर सॉप में रखा। इन दोनों को किस में रखा हमने, हेयर ऑयल में, हेयर ऑयल में, ठीक है। और इन दोनों को किस में रखा हमने, यहाँ पर पाउडर, ठीक है, ये पाउडर है तो इसको हमने पाउडर में रखा। और ये वाला सेपरेट है तो इसके लिए हमने यहाँ पर लिख दिया सेविंग क्रीम, ठीक है, ये क्या है, सेव क्रीम, ये आपकी फेस क्रीम थी, ये क्या है, सेव क्रीम है, ठीक है। और यहाँ पर ये कोलगेट टोटल 200 ग्राम का था तो इसको हमने टूथपेस्ट दे दिया नाम, इसका क्या दे दिया, टूथपेस्ट नाम का ग्रुप बना लिया। तो इतने सारे हमने ग्रुप बना रखे, जिस आइटम के लिए जो ग्रुप सही था उस ग्रुप में हमने उसको रखा है और इस तरह से हमने कर लिया, ठीक है। तो कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, फिलहाल कोई कन्फ्यूजन होनी नहीं चाहिए क्योंकि ज़्यादा टफ नहीं था, बस आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें समझनी थी और बहुत ही आसान था, ठीक है। बस आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि stock item, stock group, unit of measure कैसे क्रिएट करते हैं, तो बस आपको अल्ट के साथ सी बटन इस तरह से प्रेस करना है, ठीक है। तो I think ये सब आपको क्लियर समझ में आ चुका होगा और फाइनली इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। फाइनली इसे हम क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। और फिर भी अगर आपको समझ में नहीं आया, कोई दिक्कत है तो आप कमेंट कर सकते हैं, या फिर जैसे जैसे हम दो तीन एंट्रियां और करेंगे परचेज और सेल्स की तो आपको चीज़ें बेहतर तरीके से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर अभी समझ नहीं आया है तो कोई दिक्कत नहीं, आगे दो तीन एंट्रियाँ जब हम और करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, कि stock item क्या होते हैं, कैसे क्रिएट किया जाता है, सारी चीज़ें। फिलहाल इसे हम एक्सेप्ट करते हैं। तो ये एंट्री हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब अगली एंट्री देखते हैं क्या है। तो अगली एंट्री अगर हम देखें तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 25 में क्या किया गया है, मिस्टर शर्मा ने एक चेक इशू किया है, छः हज़ार पाँच सौ रुपये का सैलरी दी है, सिंपल से एंट्री है। और यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये कैश है, इलेक्ट्रिसिटी बिल यानी बिजली का बिल दिया है। और सबसे पहले तो वाउचर लगाएंगे पेमेंट, क्योंकि सैलरी दी गई है और सैलरी का लेजर ऑलरेडी बना है, कितना दिया है, छः हज़ार पाँच सौ रुपये। क्रेडिट में आपकी क्या है, एस बी आई बैंक यानी चेक दिया गया, ठीक है, यानी एस बैंक, और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। एक्सेप्ट हो गया। अगली एंट्री थी यहाँ पर वाउचर पेमेंट ही रहेगा और डेबिट में आपका होगा इलेक्ट्रिसिटी बिल, यानी बिजली का बिल दिया है, कितना दिया है, पंद्रह सौ रुपये दिया है, और क्रेडिट में आपका क्या है, कैश है, ठीक है, क्रेडिट में क्या है, कैश है, और इस एंट्री को भी हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। तो ये दोनों एंट्री हो गई, देखिए कर दिया ना। अब अगली एंट्री देखिए यहाँ पर फिर से है परचेज किया गया, लेकिन यहाँ पर कुछ कम आइटम परचेज किए गए हैं, उतने नहीं है, ठीक है। तो मिस्टर शर्मा ने परचेज किया है, किससे किया, अजय ट्रेडर से। अब की बार यहाँ इन्होंने क्या किया, दूसरे से खरीदा, लेकिन खरीदा उधार ही है। तो आपको पता चल चुका होगा डेबिट क्या होगा, डेबिट हो जाएगा परचेज। परचेज हमेशा क्या होता है, डेबिट ही होता है, हमेशा डेबिट होता है, ध्यान रखना। और क्रेडिट में कौन होंगे, अजय ट्रेडर्स, अजय ट्रेडर्स होंगे। लेजर किसका बनेगा, तो लेजर परचेज का तो ऑलरेडी बन चुका है, अभी हमने ऊपर बनाया था। अजय ट्रेडर्स का बनेगा, अंडर जाएंगे सन्ड्री क्रेडिटर के, ठीक है। और वाउचर कौन सा होगा, पता चल गया है, वाउचर आपको होगा परचेज, ठीक है। वाउचर क्या होगा आपका, परचेज होगा। तो अकाउंटिंग का पोर्शन सॉल्व हो गया। अब इन्वेंट्री के पोर्शन में देखिए unit of measure तो हमें बनाना नहीं है, क्योंकि unit of measure यानी नंबर ऑफ सिस्टम नॉस वाला जो यूनिट है वो इसमें काम कर जाएगा, तो हमें unit of measure नहीं बनाना। तो हमें क्या बनाना है, फिर stock item बनाने हैं। क्या बनाना है, stock item. तो stock item तो यही है हमारे सामने जो दिए गए हैं। अच्छा, अब एक चीज़ और बची क्या, stock group, ठीक है। तो stock group बनाने की नहीं बनाने, तो देखिए ये क्या है, ये बोरो प्लस क्रीम है, ये भी बोरो प्लस क्रीम है, और ये भी जो है वो बोरो प्लस क्रीम ही है। तो मतलब ये तीनों क्या है, क्रीम है, और तीनों क्या है, ये फेस क्रीम से रिलेटेड है। किससे, फेस क्रीम से। और फेस क्रीम नाम का ग्रुप तो हमने ऑलरेडी बना रखा है कि नहीं बनाया, तो इनके लिए हमें ग्रुप बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर उसके बाद क्या है, पॉन्ड्स व्हाइट ब्यूटी क्रीम, ठीक है। तो ये भी क्या है, ये भी फेस क्रीम है, और यहाँ पर ये भी जो है हमें लग रहा है फेस क्रीम ही है, और ये भी फेस क्रीम है। अलग अलग कंपनी की कई सारी क्रीम है। तो कुल मिला के ये हमें यहाँ पर ग्रुप नहीं बनाना, समझ गए ना ही हमें unit of measure बनानी है, ना ही ग्रुप बनाना है, बस आपको सिर्फ stock item क्रिएट करने हैं और अंडर किसके रखना है, फेस क्रीम के, क्योंकि ये सारी क्या है, फेस क्रीम है। कोई कंफ्यूजन, कोई कंफ्यूजन नहीं, ठीक है। तो चलिए हम इसको फटाफट इस एंट्री को कर लेते हैं। तो इस एंट्री को करने के लिए यहाँ पर आएंगे, वाउचर लगाएंगे F9 यानी कि परचेज वाउचर। पार्टी नेम में कौन होंगे, पार्टी नेम में है अजय ट्रेडर्स, तो उनका लेजर बनेगा क्योंकि वो पहली बार आ रहे हैं, ठीक है। तो अल्टर के साथ सी बटन यानी अल्ट सी, और अजय ट्रेडर का लेजर बनाएंगे यहाँ पर हम, और अंडर किसके जाएगा ये, सन्ड्री क्रेडिटर के, सन्ड्री क्रेडिटर, और यहाँ पर आपका ये हो गया, ठीक है। और इसे हम फिलहाल के लिए ब्लैंक छोड़ देते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर परचेज लेजर में आपका परचेज होगा। नेम ऑफ आइटम, तो नेम ऑफ आइटम आपका क्या है, बोरो प्लस, जिसका आइटम तो हमें क्रिएट करना होगा, ठीक है। देखिए आइटम नहीं मतलब क्रिएट है क्योंकि आइटम पहली बार ही आ रहा है। मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि हमने जो अभी fair lovely cream, clinic plus shampoo, वही आइटम खरीदने वापस से हमने परचेज किया, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं, तो उसके लिए आपको आइटम भी नहीं क्रिएट करने होते क्योंकि वो ऑलरेडी आइटम बन चुके हैं। तो जैसे हम यहाँ पर एफ बटन प्रेस करेंगे, आप देखेंगे यहाँ पर ये फटाफट आइटम आ जाते हैं और हम उसे क्या करते हैं, सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए, ठीक है, तो काफ़ी आसान है। बस आपको परचेज की जब एंट्री करते हैं तो फर्स्ट टाइम जब आइटम वगैरह हम क्रिएट करते हैं तभी टाइम लगता है, उसके बाद तो काफ़ी आसान हो जाता है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर तो आइटम जो हमारा है वो है बोरो प्लस क्रीम, ठीक है। तो यहाँ पर अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर हम उसका आइटम बनाएंगे, ठीक है, बोरो प्लस क्रीम।
ठीक है। बोरो प्लस क्रीम कितना है, 25 ग्राम का है, 25 ग्राम। अंडर किसके जाएगा आपको पता है, फेस क्रीम के जाएगा, तो फेस क्रीम और यहाँ पर यूनिट क्या होगी, 900 होगी और हमने इसे एक्सेप्ट कर लिया। क्वांटिटी इसकी कितनी है तो 50 है और यहाँ पर ये 18 है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, हाँ, ये आपका बोरो प्लस जो था ये कितना था, 50 और 18, ठीक है। तो ये हो गया। अगला क्या है, बोरो प्लस क्रीम ही है लेकिन ये 50 ग्राम की है और कितना है, 50 और 32, ठीक है। तो यहाँ पर हम अगला भी अल्टर सी और बोरो प्लस, ठीक है,
काफी आसान है, ठीक है। बोरो प्लस क्रीम कितना है, ये 50 ग्राम है शायद, देखना पड़ेगा, 50 ग्राम। तो ये हमारा 50 ग्राम ही है, ठीक है। 50 ग्राम अंडर किसके जाएगा, तो ये अंडर जाएगा आपका फेस क्रीम के, ठीक है। किसके अंदर जाएगा, फेस क्रीम, ये देखिए, और यूनिट नॉस और एक्सेप्ट, ठीक है। इसकी क्वांटिटी कितनी है, तो 50 और 32, ये हो गया, कैलकुलेशन अपने आप हो गई। अगला है फिर इसके साथ बटन प्रेस करेंगे, अगला फिर से है बोरो प्लस क्रीम ही है, ठीक है, बोरो प्लस। अब ये कोल्ड क्रीम है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसके आगे लगा देंगे। वैसे तो जो आइटम होते हैं उनका पूरा नाम लिखा जाता है, लेकिन यहाँ पर हम शॉर्ट पे लिखने की कोशिश करते हैं ताकि जो है आपको, अ, कोई कंफ्यूजन, मतलब ताकि जो है यहाँ पर टाइम ना वेस्ट हो, ठीक है। 50 ग्राम अंडर किसके जाएगा, ये अंडर जाएगा आपका फेस क्रीम में, ठीक है। फेस क्रीम में जाएगा, यूनिट नौ है, नंबर ऑफ सिस्टम, इसका कितना है तो यहाँ पर देखना पड़ेगा, तो ये आपका है 50 35, ठीक है, 50 35 हो गया। और अगला है यहाँ पर आपके साथ बटन प्रेस करते हैं, पाउंड्स व्हाइट ब्यूटी, ठीक है। और ये अंडर किसका जाएगा, ये भी जाएगा फेस क्रीम में, यूनिट नौ और ठीक है। इसका टोटल कितना है, तो ये 50 ही है, और रेट देखना पड़ेगा, तो रेट आपका यहाँ पर 65, ठीक है, 65। अगला लेजर बनाएंगे और ठीक है, कैसे कैसे नाम है यहाँ पर फिलहाल, क्रीम 20 ग्राम, ठीक है। अंडर किसका जाएगा, फेस क्रीम के अंदर जाएगा, और अमाउंट, क्वांटिटी कितनी है, 50 है, और अमाउंट इसका शायद 92 है, देखना पड़ेगा, हाँ 92 है। और अगला है नाइल, ठीक है, कोल्ड क्रीम है ये।
और ये भी एक्सेप्ट हो गया, ठीक है, 50 30। तो ये आपका कंप्लीट हो गया। और फाइनली इसे हम क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये एंट्री हमारी हो चुकी है, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पर आपको बता दें, देखिए अगर GST लगता है यानी टैक्स लगता है, ठीक है, तो जो टैक्स लगता है तो वो एंट्रियाँ भी परचेज वाली ऐसी ही होती हैं। बस आपको इस पोर्शन में देखिए यहाँ पर लिखा है एंड ऑफ लिस्ट, तो इस पोर्शन में आपको GST का टैक्स यहाँ पर लगाना होता है, बस हो गई एंट्री GST टैक्स वाली, लेकिन उसको तो हम आगे देखेंगे ही, ठीक है। अभी तो यहाँ पर इसको हम एंड ऑफ लिस्ट यानी यहीं पर एक्सेप्ट कर लेते हैं, खत्म, दोनों एंट्रियाँ हो गई। चलिए अगली एंट्री देखते हैं फटाफट, अगली क्या है, mister Sharma receive a bill 6000 Jayashree travelling travel expenses, ठीक है। तो ये सिंपल एंट्री है, ये पहले भी आ चुकी है, पहले भी आ चुकी है मीन्स कैश स्टडी 1 में हमने पढ़ा था, ठीक है, इसके बारे में। तो इसको देखते हैं, इसमें डेबिट क्रेडिट क्या होगा। तो ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस क्या है, तो डेबिट में आपका हो जाएगा ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस और क्रेडिट में आपके कौन होंगे, जयश्री ट्रेवल्स, ठीक है, और कितना है, 6000 रुपये। तो इसकी एंट्री करते हैं फटाफट। तो यहाँ पर वाउचर कौन सा होगा आपका, जर्नल, क्योंकि उधार हो रहा है। डेबिट में कौन होंगे, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस, तो ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस का लेजर बना है नहीं बना है तो हम बना लेंगे अल्ट के साथ सी और ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस का लेजर बनाएंगे। ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस अंडर ये जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, ठीक है। यहाँ पर शायद मीनिंग मिस्टेक हो गई है, सही कर लेते हैं, ठीक है। ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस अभी सही है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस और ये अंडर जाएगा, मतलब अंडर हो गया इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। अमाउंट कितना है, 6000 रुपये है। और क्रेडिट में कौन है यहाँ पर, जयश्री ट्रेवल्स, तो क्रेडिट में हो जाएंगे जयश्री ट्रेवल्स, ठीक है। और ये अंडर किसके जाएंगे, सन्ड्री क्रेडिटर, क्योंकि ये क्या कर रहे हैं, उधार दे रहे हैं, ठीक है, सन्ड्री क्रेडिटर। और इसका अमाउंट कितना, 6000 रुपये ही है।
और इस एंट्री को हमने एक्सेप्ट कर लिया। अगली एंट्री देखते हैं क्या है फटाफट। अगला क्वेश्चन है mister Sharma paid cash. Mister Sharma ने क्या है, कैश पे किया, कितना, एक हज़ार पचास रुपये किस लिए, मोबाइल फ़ोन एक्सपेंसेस के लिए, और चार सौ पचास रुपये किस लिए, कन्वेंस के लिए, और नौ सौ पचास रुपये ऑफिस के लिए। तो ये तीनों एंट्रियाँ एक ही में हम कर देंगे क्योंकि एक साथ आई हैं, मतलब तीनों खर्चे एक साथ किए गए, ठीक है। तो सिंपल सी एंट्री है, इसे हम फटाफट कर देते हैं। तीन बार डेबिट होगा, वाउचर पेमेंट होगा। तो पहले यहाँ पर डेबिट में आपका कौन हो जाएगा, टेलीफोन, जिसका लेजर ऑलरेडी बन चुका है, टेलीफोन एक्सपेंसेस कितना है, तो एक हज़ार पचास रुपये है। दूसरी बार आपका फिर से डेबिट होगा और दूसरी बार डेबिट होगा कन्वेंस, जिसका लेजर बन चुका है, कन्वेंस एक्सपेंसेस चार सौ पचास रुपये। तीसरी बार फिर से डेबिट होगा ऑफिस एक्सपेंसेस, ठीक है। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पर क्रेडिट में आपका हो जाएगा कैश। तो ये एंट्री भी आपकी कंप्लीट हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे तो ये आपकी सारी एंट्री हो गई है जून की। अब हम जुलाई की तरफ बढ़ते हैं, उससे पहले यहाँ पर हम जून का जो है ट्रायल बैलेंस देख लेते हैं, ठीक है। तो ट्रायल बैलेंस देखने के लिए आपको पता है कहाँ जाना है। तो यहाँ पर आप ट्रायल बैलेंस में जाके देखेंगे तो ये आपका कंप्लीट ट्रायल बैलेंस है। और यहाँ पर आपके देखिए परचेज अकाउंट में बता रहा है कि आपने टोटल सामान कितने का खरीदा है, चौवन हज़ार पच्चीस रुपये का सामान आपने खरीदा है। बाकी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज और करंट असेट्स इसके बारे में तो आपको पता ही है, ठीक है, इसकी हम बात छोड़ देते हैं। और यहाँ पर नीचे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे परचेज अकाउंट में कितना है, चौवन हज़ार पच्चीस रुपये का आपने माल खरीदा है। अब अगर आपको देखना है कि हमने क्या क्या खरीदा है तो उसके लिए आपको इसी के ऊपर एंटर करना है और यहाँ पर आप देखेंगे कि दो लोगों से माल हमने खरीदा है, ठीक है। अब हमें स्टॉक चेक करना है कि हमारे स्टॉक में कौन कौन सा माल कितने कितने मतलब क्वांटिटी में है। तो उसके लिए हम वापस आएंगे और यहाँ पर हम चलेंगे स्टॉक समरी में, ठीक है। देखिए ये स्टॉक समरी रिपोर्ट ये नहीं आ गई। ट्रायल बैलेंस देखना तो आपको आता ही था। डे बुक में हम क्या करेंगे, एंट्री देख लेंगे कि जून की कितनी की गई है। और ट्रायल बैलेंस में हमने आपको बता दिया ये ट्रायल बैलेंस है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अपने ट्रायल बैलेंस के साथ मैच कीजिए, सही आना चाहिए और गलत है तो उसे गलती पकड़िए, सुधारिए, ठीक है। यह बात आपको हम हर बार बताते हैं, आगे से नहीं बताएंगे, ठीक है। चलिए स्टॉक समरी पे हम एंटर करते हैं तो ये आपका स्टॉक समरी आ गया। स्टॉक समरी में हमारा जो स्टॉक होता है, यानी आइटम का जो स्टॉक होता है, वो बताता है कि कितना कितना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सामने जो दिख रहे हैं ये stock item नहीं है, ये क्या है, स्टॉक के ग्रुप हैं, ठीक है। ये क्या है, ग्रुप है। ग्रुप क्यों? ताकि सेपरेट हो गई ना चीज़ें। तो आप क्या देखना चाहते हैं कि हम देखना चाहते हैं कि फेस क्रीम में हमारे पास कौन कौन से आइटम है। तो हम फेस क्रीम पे एंटर करेंगे तो आप देखेंगे फेस क्रीम के सारे आइटम यहाँ पर आ जाएंगे। और ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है यहाँ पर कि ये जो जो आइटम है उनकी यहाँ पर क्वांटिटी और रेट लिखा हुआ है, साथ में वैल्यू भी दी गई है, समझ गए। तो ये आपका स्टॉक समरी है जिसमें बताता है कि आपके स्टॉक में कौन कौन सा माल बचा हुआ है, ठीक है। अगर आप हेयर ऑयल देखना चाहते हैं तो हेयर ऑयल में चले जाइए, हेयर ऑयल के बारे में जानकारी आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर हमने ग्रुप बनाए थे इसलिए यहाँ पर ये ग्रुप वाइज सेपरेट है। सपोज कीजिए हमने ग्रुप नहीं बनाए नहीं बनाए होते, हमने डायरेक्ट इन सभी को प्राइमरी कर दिया होता। क्या कर दिया होता, इन सभी को हमने क्या कर दिया होता, प्राइमरी, अंडर किसके लगा देते, प्राइमरी के। तो क्या होता, तो जितने भी हमारे ग्रुप थे, सॉरी जितने भी आइटम थे, वो सभी आइटम यहाँ पर पूरी खिच, मतलब खिचड़ी हो जाती, खिचड़ी हो जाती, मिक्स हो जाते। यहाँ पर आपका कहीं फेस क्रीम दिखाता, कोई फेयर लवली क्रीम, तो बीच में यहाँ पर आपका ऑयल आ जाता और फिर उसके बाद यहाँ पर फेयर लवली क्रीम दिखाता, तो ये पूरा खिचड़ी हो जाता, आप सेपरेटली देख नहीं पाते, ठीक है। इसलिए यहाँ पर हमने क्या किया, ग्रुप बना लिए थे। प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस है, ठीक है। अभी भी यहाँ पर क्या है, लॉस ही चल रहा है, क्योंकि अभी भी इनकम नहीं हुई है। क्यों नहीं हुई है? क्योंकि इस महीने हमने माल को परचेज किया है, अभी सेल नहीं किया, तो अगले महीने जब हम सेल करेंगे तब हमारी इनकम होगी, ठीक है। चलिए बैलेंस शीट देख लेते हैं। तो ये आपकी बैलेंस शीट है। तो वापस आते हैं, तो यहाँ पर आपका जो जून मंथ है, ठीक है, जून मंथ क्लियर हो गया है और अगले वीडियो में हम जुलाई की जो एंट्री है वो करेंगे और जुलाई में आप देखेंगे यहाँ पर सेल्स की एंट्री आई है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और अगर कोई कन्फ्यूजन है, कुछ समझ नहीं आया है तो आप वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं, समझ में आ जाएगा। फिर भी नहीं समझ में आता है तो कमेंट कर सकते हैं, या फिर आगे जैसे जैसे हम चीज़ें और आगे बढ़ेंगे तो आपको समझ में आता रहेगा, ठीक है। आपको हम पूरा सिखा के ही मानेंगे, ठीक है, तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.